हेलो गाईज सब्सक्राइब करें रस्मी जो लोग यूट्यूब चैनल और बेल आइकन प्रेज करें हमारी नहीं नहीं रैसीप देखने के लिए आज मैं बताऊंगी रात बच्ची हुई रोटी होती है ना उसकी बर्फी बनाने का सबसे आसान तरीका जो की टेस्टी तो होगी भी बनेगी भी बहुत नहीं बढ़िया तो इसे हम बना रहे हैं बिना सुगर के, हम इसे बिना सुगर के बनाएंगे, बहुत ही अच्छी और फैंटास्टिक, तो इसके लिए मैंने लिया है दो रोटियां, आप जितनी कॉंटिटी में बनाना चाहें, बना सकते हैं, मैंने एक छोटी से प्लेट बनाई थी, इसलिए मुझे दो ही रोटियों का यूज करना पड़ा, अगर आप ज्यादा कॉंटिटी में बना सकते हो, तो चार या पांच रोटी का यूज भी कर सकते हैं, रोटी को मैंने जार के अंदर डाल करके, इस तरह से पावडर बना लिया है, तो ये देखिए, रोटी का एकदम बारि सा और दानिदार सा पावडर तयार कर लिया है, अगर आपका पावडर थोड़ा मोटारे तो आप उसको चान करके ले ले, इस तरह से दंबारिक हो जाए, तो आप ऐसे ही यूज कर सकते हैं, चलिए बाकी के इंग्रीडियन्स देख लेते हैं, सबसे पहले मैं आपको सामग जगरी दिखा देती हूँ, जिन जिन चीजों का हम यूज करने वाले इस बरफी के अंदर, तो यहां भी यह देख सकते हो, यह है, रोटी का वो दरदरा सा दल्या, जो हमने अभी पीस करके तियार किया था, और यह है बेसन, यह देखे, और यह है गुड जगरी, और यह है मलाई, एक बड़ा चमच, और यह है पानी, जगरी को जगरी की जो चासनी है वो बनाने के लिए, तो चले सबसे पहले क्या करेंगे, कि इन दोनों को हम सेकर के त्यार करें, मैं घी भी आपको दिखा देती हूँ, और यह मैंने लिया है घी, आधा बाउल, आप देख सकते ह जितना हमने बेशन और यह लिया ना बेशन लिया एक कप, तो घी लिया मैंने आधा कप, और थोड़ा एक दू चमच अगर जरूर रोतों की तो और योज कर लेंगे, नहीं तो हम इतने से ही काम चलांगे, तो चले यह से बनाना सुरू करते हैं, सबते पहले क्या करेंगे, यह जो गूड है ना, इसको एक बाउल में डाल देते हैं, बड़ी से बर्तन में, और इसके अंदर पाने डाल गरके, इसको पिगलने देते हैं, गेस पे रख देंगे इसको पिगलने के लिए, और तब तक हम बेशन सेख करके तियार करेंगे, जब बेशन मोस्टली सेख ज ैं है, बेशन को इसके अंदर डालेगे, घी को मैंने पिगलाक़ के लिए आप देख सकते हो, तो हम आदा गी इसके अंदर डाल देते हैं, जितने ही हमारा बेशन हो जाए अच्छे से मिक्स हो जाए, उतना गी इसके अंदर डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे penaod तो इस तरह से घी को मिला लिया है अच्छे से मुझे लगता नहीं कि अभी इसके अंदर घी डालने की ज़रूरत है तो चले इसी रोस्ट करना सुरू करते है देखे गुर्ड जो है वो मेल्ट हो रहा है अच्छे से चासनिक बन रही है इसकी और अब हम इसी चलाती भी रोस् जाएगी न तो मैं इस फ्लेम को स्लो कर लूँगी और स्लो फ्लेम पे लगबक मैं इसे 25 मिनट तक ऐसे ही चलाते वे सेक लूँगी एक दम स्लो फ्लेम पे आपको सेक लेना है 20 से 25 मिनट तक करते हैं लगबक 15 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा इसका color change होना शुरू हो गया है और ये गी भी छोड़ने लगा है तो लगव 5 मिनट तक मैं इसे ओर शेक लेती हूँ थोड़ असा इसका dark color आ जाए जो color है न वो काफी change हो गया थोड़ा dark होने लगा है इसका color आप इस तरह से देखिए जब आपको लगे कि बस अब इसमें ज्यादा देर नहीं है ये अच्छे से सीख गया है तब आपको जो हमने फलके जो रोटी थी न रोटी का बूरा तयार किया था वो बूरा इसके अंदर डाल देना है क्योंकि बूरे को भी हम 2-3 मिनट तक रोस्ट करेंगे ही इसका बहुत प्यारा सा कलर आगे खुश्बू भी बहुत अच्छी आने लगी है तो पहले कितना गोल्डन सा कलर था ना अब सिख करके एकदम गोल्डन सा होगे एकदम ब्राउन कलर का हो गया है आप देख सकते हो तो ये इसकी सिखने की पहचान होती है कि ये गीप जो रोपर में ये भी थोड़ा इसके अंदर अच्छे से सीख जाना चीए अब आप देख सकते हो ये डालते ही बेसन जो ना किस तरह से फूल फूल के आ रहा है ना क्योंकि रोट्टी के अंदर थो मोश्चर होता है नम्मी होती है ना उसकी वज़़ा से सारा बेसन अच्छे से फूल इलाइची का पाउडर हरी इलाइची का पाउडर जरू डालेगा टेस्ट में बहुत ही बढ़िया बनता है एक सी दू मिनट के लिए हम इसे रोस्ट करेंगे अभी अच्छे से इसे क्योंकि हमारी जो रोटी थी ना उसको हमें अच्छे से इसकी साथ में सीख लेना है कि अ आपकी बर्फिक काफी रोज तक खराब ने होगी तो अच्छे से जलने के बाद अब आप मेने जो दूद लिया था ना मलाई वाला यह हम एड़ करेंगे ताक कि एक दम से बैटर जो है ना खुला खुला बन जाए तो अब मैं इसके अंदर डाल गेस का फ्रीम एक मिनट के बिना फूड कलर के आप यह बर्फि बना सकते हों यह देखिए अब गेस का फ्रेम हम बंद कर देते हैं और आप बेशन का देखे कलर और जो रोटी कथी ना इसका साथ में कलर कितना प्यारा है ना बिना किसी फूड कलर के बहुत यह अच्छी बर्फि आपकी बन करके इसको छोड़ देते हैं देखते हैं चासनी तो इस तरह आप देखिए चासनी भी बन करके रड़ी हो गया है आपको इसको थोड़ा सा चासनी लेंगे हम यहां से और फिर इस तरह से करेंगे देखिए तार बन रहा है अच्छे से यह देखिए मतलब हमारी चासनी बिल्कु पूरे बैटर को अच्छी से मिक्स करना है और उसकी बात ग्रीस के बर्तन में इसको पलट देना है तो सारे बैटर को मैं इस प्लेट के अंदर डाल देते हूं इसको मैंने थोड़ी नीचे से ग्रीश कर लिया है तो आप देख सकते हो बिना फूड कलर के और जो बच्ची वी रोटी ना उनका यूज करके आप ये बर्फी बना सकते हो जब भी कई बार होते हैं काफी हमारी रोटी हम बचर जाती है और फिर अगर आप चाहें तो इस तरह से उनका यूज कर सकते हैं तो लीजिए सारी बर्फी मैंने इसमें ट्रांसफर कर लिया है अब इसको गार्ने गुलाब के फूल जो भी आपके पास में हो उनसे आप इस तरह से गार्णिशिंग करें और फिर प्लेट को रख दें 2-4 गंटे के लिए उसके बाद आप निकालें और जब यह 2-4 गंटे में सैट हो जाती है तो फिर आप देख सकते हो कितने प्यार इसी बर्फी जम करके अपनी मन चाही सेट के अंदर तो दोस्तों केसी लगी आज की हमारी वीडियो कॉमेंट करके जरूर बताना और कॉमेंट में या फिर लाइक करने में या फिर चैनल को सब्सक्राइब करने में आपका कोई भी पैसा खर्च नहीं होता है इसलिए कंजूसी ना करें बिलकुल सब्सक्राइब के अंदर मसाले यूज करते हैं बहुत तरह तरह के मसाले डाल करके उनको बहतरीन क्वालिटी की बहुत बहतरीन टेस्ट वाली सब्सक्राइब करके और फिर बिना सुगर के गुड़ से बनाया है बहतरीन टेस्ट वाली है एक दम से टैपटीं लग रही है देख सकते हैं वाव खाने में भी बहुत बढ़िया जरूर बनाईएगा थेंक यू वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत बहुत